हेलो दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और आज के इस वीडियो में हम फिर दोबारा से बात करेंगे हंगेरी के वर्क वीज़ा से रिलेटेड। देखिए, तीन ऐसे सवाल हैं जो मुझसे बार-बार पूछे जाते हैं और आज के इस वीडियो में मैं इन सवालों का आंसर देने की कोशिश करूंगा। ये सवाल क्या है, एक बार नज़र डाल लेते हैं। पहला सवाल होता है कि हंगेरी का वर्क वीज़ा कितने टाइम का होता है। दूसरा सवाल होता है कि टीआरसी कितने टाइम के बाद मिलती है हंगेरी पहुंचने के बाद। तीसरा जो सवाल होता है कि जो टीआरसी होती है उसकी वैलिडिटी कितनी होती है। तो इन तीनों सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा मैं इस वीडियो में। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरा पर्पज़ है आपको 100% जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देना। दोस्तों, पहला जो सवाल पूछा जाता है वो होता है कि हंगेरी का वर्क वीज़ा कितने साल की वैलिडिटी का होता है। देखिए, आप इंडिया से, पाकिस्तान से, यूएई से अप्लाई कर रहे हैं हंगेरी का वर्क वीज़ा, तो आपको मिलता है डी वीज़ा। आपके पासपोर्ट में एक स्टिकर लिखा लगता है जिस पे लिखा होता है डी वीज़ा और उसकी वैलिडिटी होती है एक साल की। और आपको बेसिकली हंगेरी में एंटर करने के बाद 30 दिन के अंदर उस वीज़ा के बेसिस पे अपने टीआरसी या रेजिडेंस परमिट कार्ड के लिए अप्लाई करना होता है। ये जो वीज़ा होता है डी वीज़ा, सिंगल एंट्री होता है। तो अगर आप हंगरी में एंटर करते हैं और अपना रेजिडेंस परमिट लिए बिना हंगेरी से बाहर निकल जाते हैं तो आपको हंगेरी में फिर दोबारा से एंटर करने के लिए वीज़ा चाहिए होगा। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब हम बात कर लेते हैं कि देखिए, वीज़ा की वैलिडिटी तो एक साल की है, लेकिन जो बेसिकली आप अगर एम्प्लॉयमेंट के लिए जाते हैं, वर्क पे जाते हैं, तो होता क्या है, हंगेरी में एंटर करने के बाद आपको टीआरसी मिलता है। तो ये जो टीआरसी होता है वो कितने दिन में मिलता है, ये एक और सवाल है जो लोग मुझसे पूछते हैं। तो टीआरसी आपको बेसिकली जब आप इमिग्रेशन ऑफिस में जाते हैं तो कई बारी हाथों हाथ मिल जाता है, कई बारी आपको महीने दो महीने वेट करना पड़ सकता है। और बेसिकली मैं कहूँगा कि कोशिश ये करिए कि आप अपना टीआरसी जल्दी से जल्दी लेने की कोशिश करें। अब तीसरी चीज़ है कि टीआरसी की वैलिडिटी कितनी होती है। देखिए, जो मैंने देखा है टीआरसी की वैलिडिटी दो साल की होती है, कुछ केसेस में कम भी हो सकती है। एक और फैक्टर जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है वो है आपके पासपोर्ट की वैलिडिटी। मेरा ऐसा रिकमेंडेशन है कि जब आप हंगेरी का Work Permit या कोई भी लॉन्ग टर्म वीज़ा अप्लाई कर रहे हो तो इंश्योर करिए कि आपके पासपोर्ट की जो वैलिडिटी है वो कम से कम तीन साल की है, क्योंकि हमने ऐसे केसेस देखे हैं जहां पर वैलिडिटी कम होने की वजह से लोगों के वीज़ा रिफ्यूज़ हो गए हैं। मुझे उम्मीद है कि आपका जो सवाल था हंगेरी के वर्क वीज़ा की वैलिडिटी के बारे में, टीआरसी के बारे में, उसका आंसर आपको मिल गया होगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you very much.